हालो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू मैं चैनल फ्रेंड्स आज का वीडियो मेरा वेजिटीबल हावेस्टिंग का है तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप से पता न चाहूंगी कि अगर आप मेरे वीडियो में नए हैं तो सुस्क्राइब कर लीजिएगा औ और वीडियो पसंद आए तो आप लाइक ज़रूर करें फ्रेंज तो चले वीडियो स्टाट करते हैं प्रेंज आज का वीडियो मेरा हार्वेस्टिंग का जो है वह ये जो आपको दिखरे मेरी सबजी गिल की जो है फ़र्ष्ट में हार्वेस्ट कर रही हूँ इसको क्योंकि इस टाइम मेंने सब्सफोर नाका सी लमेकिनीनुवरा थैनल सब्सक्राव. इस टाइम में मैंने ज़से में मुझे मैं हमारी अरेज़न युदर की वह ऐ। अधर म्यूनदन सब्सक्राव सब्सक्राव्राब। है फ्राइंच तो एफ स्ष्ट आया है कि यह समें और एग फ्लावर्स अरहे और यह समाव फ्लावर्स रहें और वि हम चोट चोटे रहे इन वेस्टेन लेकिन बनता नहीं है ख्राब और मैं दूसरी वेजितेबस जो हारवेस्ट करूंगी वो हे मेरा अर्बी का पत्ता है उसी का मैं हार्वेस्टिंग kरूंगी और हम मैंने जब इसकी रिपोर्टिंग किया था तब आप से वीडीयो शेयर किया था तो आप देख सकते हैं कि यह पॉडी बेग में लगा हुआ है आटे की औरी में लगा हुआ हैं कि इसमें कितने सारे पत्ते बड़ियासा आया हुआ है और कितना हेल्थी है फ्रेंट्स तो वेजेटेबल्स को अगर हम किसी भी तरह की बोरी या पॉली बैग में लगा सकते हैं फ्रेंट्स तो उसको स्पेस भी मिल जाएगा और सब्जी हमारी जो है वह हेल्दी होगी इसकी साइज आप देख सकते हैं पत्ते की साइज जो आप देख सकते हैं कि कितने बड़े-बड़े मेरे पत्ते हुए हैं अर्भी के और देर सारे आया है प्रेंट्स का रीपोटिंग करने के बाद जिस तरह से इसमें वेजेटेबल्स मलग तीन गोना वेजेटेबल्स इसमें आ रहा है जो कि पहले इतना नहीं आता था तो आप देख सकते हैं मेरी ये अर्भी की पत्ते जो बहुत ही सारे आये हैं मैं बेट बेट में इसको काटती रहती हुँ प्रेंट्स फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा आ रहा है और ये कि इतना सा एकी बेग में लगा हुआ है लेकिन फिर भी हमारे लिए ये काफी है क्योंकि इतने में ही देर सारी सबजी हो जाती है तो ये कितना हेल्दी है प्रेंट्स वो तो आप जानते ही है और बिलकुल ओर्गेनिक है ये हम किसी भी तरह का जो खाद होता है वो खान सब्सक्ondernों कि जाती हैं करिंश को खाने वाली चीज में नहीं उसका काल तहरा है हम किसी भी प्रकार का जो काईमिकल भाला ये कर vivio को खाखा औम पता चाहिए। सब्सक्राइब करने से पहले ध्यान रखना है कि कौन सी चीज को हमें कौन सा खाद देना है और अब भावर प्लांट को दे सकते हैं किसी तरह का खाद तो कोई दिक्कत नहीं प्रॉब्लम नहीं है लेकिन जितने भी चीज है जिसको हम यूज करते हैं खाने के लिए तो उस टाइब की वेजिटेवल्स हो या कुछ जिसे पान के पत्ते हैं जिसको हम पूजा के लिए भी यूज करते हैं खा भी सकते हैं तो इस तरह की चीज को हमें अवैड करना खाद यूरिया खाद देने से क्योंकि फिर कोई फाइदा नहीं रहेगा कि हम बाहर का और हमारे खुद की जो वेक्टेबल्स हम गाते हैं उसमें और उसमें कोई डिफरेंस नहीं रहेगा प्रेंट्स तो हमें केमिकल वाला जो खाद हैं जो दवाईयां है उस चीज को नहीं देना है गार्डन में यूज नहीं करना है और मैं जिसमें इस तरह का जो यूज करती हूं किसी किसी प्लांट में तो वो प्लांट मेरा में एक साइड रखती हूं और ऐसे प्लांट के साथ उस पॉट को रखती भी नहीं हूं प्रेंट्स तो उस चीज को हमें ध्यान देना है कि हमने किस चीज में दवाई चिड़का है किस में क्या किया है तो उसी तरह कि जो प्लांट होते हैं उसको साइड में रखिए और ध्यान रखिए कि इसको कब हमने दवाई दिया है और कब तक इसको यूज करना है तो यह सारी चीज गार्डन करने से पहले हमें हर चीज का तो यही है फ्रेंट्स छोटा सा वीडियो मेरा हार्वेस्टिंग का तो मैं अब हार्वेस्ट कर लेती हूं और हार्वेस्ट करने के बाद आपको फिर से बताती हूं कि मैंने इसमें से कितने जो पत्ते हैं लगब में सारे इसमें जितने भी हैं बड़े हो चुके हैं जब इस के हार्वेस्टिंग करूंगी और हार्वेस्ट करने के बाद आप से फिर देखे फ्रेंड्स इतनी सी मैंने वेजिटेबल्स हार्वेस्ट की है थोड़ी सी जितनी जरुवत है उतनी ही हार्वेस्ट किया है मैंने और इतने पत्ते हमारे लिए काफी है इतने लिए उस बहुत ह काफी है क्योंकि फिर ज्यादा हो जाएगा तो फिलाल मैंने इतने ही हारवेश्ट किया है और अभी भी आप देखिए अभी भी बहुत सारे लगे हुए हैं क्योंकि इतने सारे दो जन को तो बहुत काफी हो जाएगा प्रेंटे 115 जा लेख सकते हैं कि एक दो टाइम के और भी सब्जी अब्लगी है और भी बन रही है तो आप देख सकते हैं तो इस तरह से आप अगर अपने गार्डन मे ओर्गेनिक सब्जी sih छोटी सी चोटी बेअगो चली मिलते अगले वीडियो में तब तक ही लिए